So guys, कल मेरी एक फ्रेंड ने मेरे से पूछा कि यार, 13000 से 14000 के बीच में कोई 5G स्मार्टफोन आ सकता है, जिसके अंदर कैमरा भी अच्छा हो, प्रोसेसर भी अच्छा हो, और जो बॉक्सी डिजाइन के अंदर स्मार्टफोन, कोई ऐसा स्मार्टफोन है, तो मैंने क्या दोस्तों, बहुत बढ़िया प्राइस रेंच मिल रहा है फ्लिपकार्ट पे, और आप जैसे स्क्रीन पर देख रहे हैं, आपके सामने स्क्रीन खोल रखी है मैंने, तो चलते हैं और आपको दिखाता हूँ, मैं इन्फिनिक्स का जो मॉबाइल फोन है, तो यहाँ पर हमारी क्रेडिट कार्ड ये डेबिट कार्ड है, उन पर भी जाकर आप देख सकते हैं, अगर आप फ्लिपकार्ट के पुरानी यूजर हैं, और अगर आपने इन दिनों में या बहुत पहले भी कोई चीज़े मंगाई है, तो यहाँ पर जागे आप सूपर कोईन भी यूज का सकत प्रेंट है, और बॉक्सी डिजाइन है, बैक साइड से आपको यहाँ पर डिजाइन आप देख सकते हैं, काफी क्लासी डिजाइन बनाया गया है, तो बैक से कुछ स्टाइब से दिखाई देता है, स्मार्टपोन, इंफिनीश से नीची ब्रैंडिंग की गई है, और कुछ इस ट्राइब से आपको यह स्मार्टपोन दिखाई देता है, तो मोटा मोटी अगर फीचर्स की बात करें दोस्तों, तो 5000 mH की फुल बैटरी मिलती है, 45W की फास्ट चार्जिंग मिल रही है, MediaTek Diamond City 6080 मिल रहा है, 67 Technology पे बेस्ट है, तो कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं वाली है, आपको 4G, 5G की सिगनल्स प्रॉपर मिलने वाले हैं, आपको यहां पर 16GB की RAM भी मिल रही है दोस्तों, 256GB की स्टोरेज मिल रही है, साथ में 108MP का प्रामरी कैमरा है, और साउंड of the best in the world speakers बनाते हैं, साउंड बहुत ही जबरदस आते हैं, high resolution के हमको देखने को मिल जाती है, साथ में display की बात करें, तो 6.78 inch की FHD, यान की Full HD Plus डिस्पले आपको देखने को मिल रही है दोस्तों, वो भी 120Hz refresh rate के साथ में, इस से जाधा आपको क्या चाहिए इस स्मार्पोन के ले, तो दोस्तों जल्दी से जाईए, अगर आपको बजट इतना ही है, तो आप भी इस स्मार्पोन को बहुत ही जल्दी purchase कर सकते हैं, इसी price range के अंदर, बाद में मुझे thank you बोल देना, अगर आपको वीडियो और मेरा suggestion अगर पसंद आया हो, साथी में ऐसी वीडियो के लि झाल